What is up, guys, welcome to the channel. मेरा नाम है शिवम और मार्केट जो है मतलब ये ऐसा ही सीन है कि सो गए तो मतलब खो गए फिर अब। और यहाँ पे हम देख रहे हैं लिटरली सोए सोए में और जो है ऑलमोस्ट तीस तीस परसेंट के ड्रॉप यहाँ पे आ रखे हैं बड़े बड़े ऑल्ट कॉइन्स में। लूना तो मतलब नेक्स्ट लेवल पॉइंट फोर वन, एक सौ बीस डॉलर की रेंज से point four one, Solana forty five, Sand one point one, Aave तो नेक्स्ट लेवल चल रहा है सेवेंटी फोर आ चुका है। सो, यहाँ पे किस चीज़ पे ध्यान रखना है गाइस? तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं Bitcoin का अपडेट आपको दे देता हूँ। इवन फोर आवर चार्ट में अगर मैं हम यहाँ देखें, ये जो हमारा सपोर्ट जोन हम ट्रैक कर रहे थे, ये सपोर्ट जोन ब्रेक करने की कोशिश हुई आठ घंटा पहले। उसके बाद सेकंड नेक्स्ट जो चार घंटे की कैंडल थी वो भी थोड़ी सी बेयर हैवी खुली है। एंड टेक्निकली ये जो करंट कैंडल है जो अभी खुली है पंद्रह मिनट पहले, इसने यहाँ पे ये सपोर्ट लेवल को ब्रीच किया है। नाउ अब ये कैंडल को भी क्लोज होने में साढ़े तीन घंटा है। ऑप्टिमल बेस्ट केस सिनेरियो क्या होगा कि यहाँ से हम वापस इसको सपोर्ट बनाएं और अपने एरिया में, एटलीस्ट एरिया में तो वापस चले जाएं, एरिया के ऊपर नहीं, पर वहाँ पे भी हमारे पास ये एम ए बैठा है चार घंटे में हमें नीचे वापस धक्का देने के लिए। एंड जो तर, जिस तरह का वॉल्यूम आ रहा है अभी के लिए, जो वॉल्यूम आ रहा है वो शायद हमें बचा ले, बट जिस तरह का वॉल्यूम आ रहा है, जो आर एस आई का पोजीशन है, हो सकता है हम वापस यहाँ पे सपोर्ट एरिया में चले जाएं। पर विद दैट बीइंग सेड, यहाँ पे अगर हम सपोर्ट एरिया में भी चले जाते हैं गाइस, मैं काफ़ी दिनों से बोल रहा हूँ ऑल्ट कॉइन्स को यहाँ पे प्रॉब्लम होगा कि आप अगर यहाँ नोटिस करो तो जो Bitcoin की डोमिनेंस है दैट कीप्स ऑन राइजिंग. हम लोग 44% पे यहाँ पे आ चुके हैं। जो रिसेंट में हमें लास्ट जो है ये सेम डोमिनेंस जो है मार्च में देखने को मिली थी। मार्च के बाद अभी तक हमें ये 45% की रेंज वाली डोमिनेंस देखने को नहीं मिली है। नाउ डोमिनेंस हाई होने का मतलब ये है कि Bitcoin का मार्केट कैप जो है कंपेयर टू ऑल्ट कॉइन्स वो बेसिकली बढ़ता जा रहा है, अगर मैं सिंपल सादी भाषा में आपको बताना चाहूँ तो। तो यहाँ पे क्या होगा गाइज, अभी देखो Bitcoin और नीचे जा रहा है, तो यहाँ पे पहली बात तो नेक्स्ट रेंज आपको मैंने पहले ही बता रखी है, जिसमें से इंपॉर्टेंट लेवल होगा अराउंड 24 से 25,000 डॉलर की रेंज का। पर यहाँ पे हमें ध्यान किस चीज़ का रखना है, अगर Bitcoin यहाँ पे बाउंस भी लेता है या अपने सपोर्ट जोन में, ये ऊपर वाले सपोर्ट जोन में वापस भी आता है गाइस, तो हमें ऑल्ट कॉइन से पैसा निकलता हुआ नजर आ सकता है। क्योंकि ऐसे केस में लोग जो है जिसको हम बोलते हैं रिस्क ऑफ, रिस्क ऑफ हो जाते हैं, मतलब सबसे पहले अपने ऑल्ट कॉइन्स बेचना स्टार्ट करते हैं। वो बोलते हैं यार कोई बात नहीं, मैं मेरा लॉस कट करता हूँ, बाहर निकलता हूँ मार्केट से, वेट करता हूँ, जो होगा वेट करेंगे, कोई बात नहीं, थोड़ा लॉस हो गया चलेगा।
और वेट क्या करेंगे, वेट करेंगे ताकि मार्केट वापस आ जाए, एक बार ट्रेंड रिवर्स हो जाए, फिर हम घुसना स्टार्ट करेंगे। तो और वो जो पैसा है ना जो ऑल्ट कॉइन से निकलता है वो सबसे पहले bitcoin और इथीरियम में आता है, और उससे पहले सबसे पहले bitcoin में आता है, फिर इथीरियम में आता है, फिर बड़े ऑल्ट्स में आता है, फिर मीडियम साइज ऑल्ट्स में आता है, फिर माइक्रो ऑल्ट्स में आता है। तो हमें यहाँ पे अभी अगर bitcoin इसी रेंज पे भी रहा, मान लो और नहीं भी गिरता है, तो bitcoin की डोमिनेंस जो है वो बढ़ने लगेगी। और हमें इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये हो सकता है कि हमें ऑल्ट कॉइन से जो पैसा है वो निकलता नज़र आ रहा है। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। और bitcoin की डोमिनेंस ऑफकोर्स आप बोल सकते हो कि ऐसे भी बढ़ती है, अगर bitcoin का प्राइस बहुत बढ़ जाए तो भी bitcoin की डोमिनेंस बढ़ सकती है, अग्रीड, नो प्रॉब्लम। बट अभी तरह जिस तरह का bear market यहाँ पे चालू है उसमें जो है यहाँ पे टिपिकली ऐसा होगा कि bitcoin अगर इस रेंज पे भी रहा और सपोर्ट रेंज पे भी रहा तो ऑल्ट कॉइन से धीरे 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 पैसा निकलने लगेगा। यही है लोगों का मेंटालिटी, आप समझोगे तो आप बेटर कर पाओगे, ऐसा मेरा मानना है कि यहाँ पे आप समझ पाओगे कि यार लोग बोलते हैं अरे यार कुछ प्रॉफिट तो हो नहीं रहा, मैं क्रिप्टो में आया था, निकल लेता हूँ, जब मार्केट वापस आएगी तब देख लेंगे। तो इस तरह का जो है हमें एक्सप्लेनेशंस देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से alt coins are going to bleed more. मैं बहुत दिनों से बोल रहा था कि 30-40% ऑल्ट कॉइन्स के यहाँ पे ब्लीड करने का चांस है, क्योंकि जब मैंने ये वीडियो शेयर की हम लोग कुछ यही 35 वगैरह वाली रेंज में थे। मैंने बोला था bitcoin का डाउन साइड और 17% बोला था मैंने तब, तो अप्रॉक्सीमेटली आप पकड़ लो ऊपर का। आ, और ये 17% bitcoin गिरता है तो हमें ऑल्ट कॉइन में 40 से 50% डंप देखने को मिल सकता है। ये मैं कुछ दिनों से बोल रहा हूँ। अपना alt coin exposure guys minimal रखें। मैंने पहले भी वीडियो बनाया और मल्टीपल टाइम शेयर किया, गाली भी खाई कि please do not buy this dip. अभी ये bitcoin अगर आप डिप में खरीद रहे हो बात अलग है, क्योंकि ये बहुत अच्छा सपोर्ट जोन था, तो यहाँ पे इट मेक सेंस कि आप bitcoin या इथीरियम थोड़ा थोड़ा ऐड कर रहे हो क्योंकि सपोर्ट जोन है। पर ऑल्ट कॉइन्स इस डिप में खरीदना बहुत ज़्यादा Risky है गाइस, बहुत ज़्यादा Risky है। थोड़ा सा प्लीज़ ध्यान रखें, हमें अपना कैपिटल बचाना है ताकि हम जब एक्चुअली डंप आना स्टार्ट हो, क्योंकि ये I don't personally I don't think अभी हम bear market प्राइसिंग में हैं, क्योंकि आप देखो शिबा इनू वगैरह जो हैं वो मंथ ऑन मंथ पचास परसेंट गिरे, ईयर ऑन ईयर सिर्फ तीस ही परसेंट दिखा रहा है, पर ऑल टाइम हाई से भी हम काफ़ी ज़्यादा नीचे आ चुके हैं। But still I think there is more down side. Dot बेचारा अलग ही है, डॉट अच्छा प्रोजेक्ट होने के बाद भी बहुत मार खा रहा है, और ऑल्ट कॉइन्स में ऐसा ही होगा, जितना मर्जी अच्छा प्रोजेक्ट हो वो bear market में मार खाएगा ही खाएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अगर वो मार खा रहा है तो वो प्रोजेक्ट अच्छा नहीं है, प्रोजेक्ट बहुत अच्छे होंगे, बट bear market में लोग क्या करते हैं, लोग बोलते हैं यार मेरे को ये रिस्क लेना ही नहीं है, जितना मर्जी अच्छा प्रोजेक्ट हो बाढ़ में गया, मेरे को मेरा पैसा प्यारा है, तो मुझे मेरा पैसा देखना है, मेरा पैसा मेरे पास चाहिए। तो लोग जो है अच्छे से अच्छे प्रोजेक्ट, चाहे वो बी एन बी हो जाए, चाहे वो लिटरली यहाँ पे मैटिक भी कहीं पड़ा होगा, मैटिक हो जाए, सब डंप होने लगेंगे, सब के सब। और इथीरियम कंपैरेटिवली अच्छा होल्ड कर रहा है, अगर मैं सही में बोलूँ तो सत्रह percent drop compare to alt coins के जो मैसिव ड्रॉप्स आए हैं बिटकॉइन के दस परसेंट ड्रॉप के बाद, वो एक्चुअली कुछ भी नहीं है। और लिटरली स्टेबल कॉइन्स जो हैं वो गेनर्स में आ रहे हैं नंबर वन। सो टेरा फैंटम देख लो फिफ्टी परसेंट, तो हम फिफ्टी परसेंट ड्रॉप की रेंज में यहाँ पे चल रहे हैं। नाउ इथीरियम की अगर बात करें गाइस, इथीरियम के मैंने अप्रॉक्सीमेट एरियाज आपको दे दिए थे सपोर्ट जोन्स। ये हमारा जो सपोर्ट जोन है जो मैंने कल बनाया था वो तो टूट चुका है, हम नाइनटीन हंड्रेड डॉलर्स पे आ चुके हैं। नेक्स्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इथीरियम के लिए जो बनती है टेक्निकली देखा जाए तो वो सत्रह सौ डॉलर की रेंज बनती है। आ, अगर मैं इसमें थोड़ा सा बैक ट्रैक भी करूँ करंट प्राइस के हिसाब से, let me maybe back track and see कि कितना नाइनटीन हंड्रेड डॉलर पे आपको क्या सपोर्ट एक्सपेक्टेड है। तो माइनर सपोर्ट यहाँ पे एक्सपेक्टेड है। देखो यहाँ पे क्यों, क्योंकि यहाँ पे देखो इथीरियम ने इस प्राइस रेंज में थोड़ा टाइम स्पेंड किया है। यहाँ पे ये है लिटरली पंद्रह जुलाई 2021 से लेके अठारह जुलाई, तीन दिन यहाँ पे इथीरियम ने स्पेंड किया। उसके पहले थोड़ा सा स्पेंड किया, उसके पहले ये थोड़ा सा रेजिस्टेंस बना रहा है चार फोर आवर कैंडल्स के लिए, मतलब डेली तो हम देख अभी देख नहीं रहा हूँ मैं। आ, फिर ये रेंज सपोर्ट थी, ये रेंज फिर रेजिस्टेंस भी थी, उसके पहले वापस सपोर्ट थी, उसके पहले भी ये रेंज जो है यहाँ पे सपोर्ट रही है। तो टेक्निकली ये भी एक इंपॉर्टेंट एरिया हो जाता है नाइनटीन हंड्रेड डॉलर्स का हमारे लिए, जिस पे हमें यहाँ पे नज़र बना के रखनी पड़ेगी ताकि हम पता कर पाएँ यहाँ पे कि इथीरियम जो है वो कर क्या रहा है। तो करंटली यहाँ इथीरियम में से भी जो है पैसा निकल रहा है, लोग जो है रिस्क ऑफ हो रहे हैं। यूएस की मार्केट्स में भी जो है यहाँ पे हमें डंप देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़, ये कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है गाइज। ये अभी करंट रेंज है इथीरियम के लिए, उसके बाद सत्रह सौ का रेंज है। Bitcoin की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो अगेन ये रेंज है, उसके बाद जो है पच्चीस छब्बीस हज़ार की इंपॉर्टेंट रेंज है। आ, भगवान ना करे वो टूट गई तो फिर मतलब फिर next level shit is going to get unleashed. तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है गाइज कि आप ये मार्केट को नेविगेट कैसे करते हैं। यहाँ पे अगर आप लिक्विडेट हो गए, पैसा ख़त्म हो गया, तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो मिस होने का चांस होता है। इसलिए ये सारी चीज़ें हम इतना जो तोड़ मरोड़ कर रहे हैं कि यार पहले क्या लें फिर नहीं लें, क्या लें, ऑल्ट कॉइन नहीं लेना फिर लेना है, वो इसीलिए कर रहे हैं ताकि हमारा जो पैसा है वो ख़त्म ना हो जाए, क्योंकि यार अनलिमिटेड इनकम तो किसी की नहीं है, तो वो थोड़ा सा यहाँ पे पैसा प्रिजर्व करना ज़रूरी हो जाता है। तो ये चीज़ों का प्लीज़ ध्यान रखें। होप ये वीडियो में आपको थोड़ा सा पता लगा हो कि आप कैसे थोड़ा सा नेविगेट कर सकते हैं। एटलीस्ट इतना पता लगा हो कि मैं कैसे नेविगेट कर रहा हूँ। उसमें अगर आपको कुछ सीखने को मिल जाए, अगर आपको लगे मैं गलत हूँ तो भी आपके लिए कुछ सीखने को है, अगर आपको लगे मैं सही हूँ तो भी आपके लिए कुछ सीखने को यहाँ पे है। तो एंड प्लस ऑफ कोर्स किसी को भी नहीं पता कि एग्जैक्टली क्या होगा, तो ये एक ओपिनियन ही है। हो सकता है एकदम से यहाँ से बाउंस आ जाए, कहीं और ही चले जाए हम, बट अगेन मतलब उसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी यहाँ पे कम लग रही है।
तो गाइस मिलता हूँ मैं आप लोगों को अगले वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला है तो ज़रूर लाइक बटन दबाएं एंड जो है आप टेलीग्राम, Twitter, Instagram वगैरह जो भी है लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे, आप वो ज़रूर चेकआउट करें। Guys this is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, होपफुली कुछ पॉजिटिव चीज़ के साथ अपन अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए गाइस बाय, टेक केयर।